तो आज मेरे पीशे में हैं यह है कमिंस एंजिन डीजी 125 के विए का तो आज मैं आप लोगों को इसके बारे में कुछ जानकरी देने वाला हूं इसके बारे में कुछ जानकरी आप लोगों को देना चाहता हूं यहां से स्टार्ट हो जाता है चलू करते हैं पैनल स्टार्ट हो जाएगा और यहां नीचे में कर दो यह सब मिंटर काम करते हैं यह सब डटन काम निकरना यह यह लाइट है यह फॉर कंड़िशन मंने फ quería चारों इसब इसमें लगा यह कमिनश इंजन quantitiesrias कमिन लगवा हैं यह कंदे डिजन तो ये दे.- यह यह इसका रेडिएटर यह अपना fn किककर पंप और यूच्ल टेंग शॉटिव आई अच्छ नीचे लिए टेंक और यहां आथे हैंति हां कि देख सकते रिस्प्लेमें सारा चीज सोग करता है अभी नहीं कर रहा अभी जिस चालू किये हैं हमसे इसको कर रिते बन श्टाबी निकाल लेते से उनदर में यह ऐंसी से लिए बाकी यहां कुछ इसके वायरिंग्स होगे रहे हैं अर यहां बैटरी चारज आ जो कि करेंट की वज़े से मतलब करेंट मतलब सिंगल फेस लेकर जो अपना चोबिस वोल्ट निकाल के बैटरी को जाए चार्ज करता है यहां पर कुछ mcv लगे हुआ है यह लगा हुआ है दो सेंपियर का एंसे भी थ्री फेस का यह सप्लाई है कि अधियर कि अधियर कर देता है यहां पिसको इंजन को कुलिंग के लिए यहां पे फैन लगा हुआ है मोटर है मोटर में पंके लगा हुआ है इसके फिल्टर हो गया जो हमें अगया आप यहां से देख सकते हूं कि नहीं से कुलेंट में दाल सकते हैं यहां से क्हुल के यहां से इसका फ्रेंट साइड और इसके यहां पर जो है इस सेड में एक केबिन दिया हुआ है अंदर में अपन समान वगरा रख सकते हैं उसको भी दिखा देता हूं खोल के कि यहां पर आप देख सकते हूं यहां पर बनाया हुआ है यहां पर आपन जो है डीजल अगरा यहां पर रखते हैं कि इसे साइड से भी दिखाते हैं आपको इसको फ्रेंट साइड हो गया यह साइड उसके बाद यहां पर पीछे में पीछे में भी यहां पर अपना बैटरी आपके मिल जाता है बैटरी रखा हुआ है यह बैटरी यह इंजिन इसल्फ मोटर सेल्फ टाइम मोटर आप आप यह है इस काल्टिनेटर जो कि करेंट ने को पैदा करके देता है करेंट निकालता है यह है 125 के विये का डीजी जो कि इसमें अपन 120 तक का लोड 110 तक का लोड अपने इसमें आराम से दे सकते हैं जो कि यह बहुत अच्छे से वर्क करता है तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट करकर जरू से बताने वीडियो पत्रम आब तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब् झाल